नमस्कार दोस्तों, युद्ध सिर्फ Ukraine में हो रहा है लेकिन तबाही Russia तक में मच रही है। Russia की आम जनता का हाल बेहाल है। रशियन करेंसी रूबल पिछले कुछ दिनों में इतनी तेजी से नीचे गिरी है कि Russia में एटीएम्स के बाहर लंबी लाइनें लग रही हैं। बैंकों के पास कैश नहीं है जनता को देने के लिए। लोगों ने फोन्स और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को होल्ड करना शुरू कर दिया है, जल्दी से जाकर खरीद रहे हैं वो, क्योंकि वो इकलौती ऐसी चीजें हैं जिनकी कीमत नहीं जाएगी। क्योंकि लोगों का मेहनत से कमाया पैसा अपनी वैल्यू लूज करने लग रहा है। हजारों रशियन लोग अपनी तनख्वाह नहीं ले पा रहे हैं जो बाहर के देशों से डील करते थे। महंगाई इतनी तेजी से बढ़ रही है कि लोगों को अब डर है कि Russia की हालत वेनेजुएला जैसी ना हो जाए। Russia में ऐसा क्यों होने लग रहा है? जब भी कोई देश किसी युद्ध पर जाता है, उस देश की इकोनॉमी पर क्या असर पड़ता है, उस देश के आम लोगों पर क्या असर पड़ता है, ये एक ऐसी चीज है जिसकी बहुत कम लोग बात करते हैं। ये वीडियो आपकी आंखें खोलकर रख देगा, क्योंकि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आज के जमाने में एक सुपर पावर देश पर क्या बीतती है जब वो देश एक युद्ध पर जाता है, इवन दो वो युद्ध उस देश के अंदर ना हो रहा हो। आइए समझते हैं।
The sanctions from the West are already having a major impact on Russia's economy.
Ruble में तीस फीसदी की गिरावट देखी जा रही है।
So people are worried about their income.
Microsoft, Apple, Samsung, HP, and Intel all stopping new sales.
At McDonald's, final orders. It's suspending business in Russia.
All Western businesses are shutting down. Everyone who can is leaving. Will be left isolated.
Netflix has pulled out. TikTok won't allow new posts by Russian users. The ruble worth less than a penny.
Centre for economic recovery के द्वारा एक स्टडी कंडक्ट करी गई थी जिसके अकॉर्डिंग अनुमान लगाया गया है कि पहले चार दिन में Russia को सात बिलियन डॉलर्स का खर्चा उठाना पड़ा इस युद्ध को छेड़ने का, अप्रोक्सीमेटली पचास हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा। लेकिन ये सिर्फ पहले चार दिन था। अब जैसे जैसे ये युद्ध आगे चलता जा रहा है, सेम स्टडी ने एस्टिमेट लगाया है कि धीरे धीरे इसकी कॉस्ट प्रतिदिन 20 बिलियन डॉलर्स क्रॉस कर सकती है Russia के लिए। यानी हर दिन Russia को 20 बिलियन डॉलर्स स्पेंड करने पड़ रहे हैं इस जंग को लड़ने के लिए। इतना तो सिर्फ डायरेक्ट खर्चा है जो रशियन सरकार उठा रही है, रशियन टैक्स पेयर के पैसे का इस्तेमाल कर रही है इस युद्ध को छेड़ने के लिए। लेकिन यह तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है। अब एक एक करके सुनो कि बाकी दुनिया के रिस्पॉन्स की वजह से क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। 33 कंट्रीज ने अपनी एयर स्पेस को क्लोज कर दिया है रशियन एयरप्लेन्स के लिए, यानी रशियन विमान उन देशों की एयर स्पेस में एंटर करने अलाउड नहीं है। इसमें यूएसए, कनाडा और बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज इंक्लूडेड है। नतीजा क्या हुआ? एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग करीब एक लाख पचास हजार से ज्यादा रशियन टूरिस्ट थे बाहर के देशों में, अपने देश से बाहर घूमने गए हुए थे। अब उनके लिए वापस आना बहुत मुश्किल हो रहा है। एयरबस और बोइंग दो सबसे बड़ी कंपनीज है दुनिया में जो एयरक्राफ्ट्स बनाती हैं, एरोप्लेन्स को बनाती हैं। इन्होंने कहा है ये अपने स्पेयर पार्ट्स भेजना बंद कर देंगे अब Russia में रशियन एयरलाइंस को, और अपने सारे ऑपरेशंस बंद कर देंगे Russia में। तो आने वाले टाइम के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा दुनिया में किसी के लिए भी Russia में फ्लाई करना या Russia से बाहर फ्लाई करना। आगे सुनो, जो बड़ी बड़ी क्लोथिंग कंपनीज हैं या जूतों के ब्रांड्स हैं जैसे कि एच एन एम या प्यूमा, उन्होंने अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं Russia में। BMW, Volkswagen, Mercedes, Jaguar, Toyota और होंडा जो बड़ी बड़ी कार कंपनीज हैं, इन्होंने कहा है कि अपनी गाड़ियां एक्सपोर्ट करना बंद कर देंगे अब Russia में, और Russia में जो इनके ऑपरेशंस हो रहे थे, जो प्रोडक्शन हो रही थी गाड़ियों की, वो भी इन्होंने बंद कर दी। इकिया बहुत बड़ी फर्नीचर की कंपनी, स्वीडिश कंपनी, इन्होंने अपने सारे स्टोर्स बंद कर दिए Russia में। एयरबीएनबी ट्रैवलर्स के लिए बहुत यूजफुल होता था, इन्होंने अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए। नेटफ्लिक्स ने कह दिया है कि अब रशियन यूजर्स के लिए नए अकाउंट्स में साइन अप करना इम्पॉसिबल, बंद हो चुका है। बड़ी बड़ी टेक कंपनीज Apple और माइक्रोसॉफ्ट ने कहा है कि अपने प्रोडक्ट्स को Russia में बेचना बंद कर देंगे। सैमसंग एक साउथ कोरियन कंपनी है, सैमसंग ने भी कहा है कि वो अपने प्रोडक्ट्स को अब Russia में शिप नहीं करेंगे। इमेजिन करके देखो, ये वो सारी ग्लोबल कंपनीज, मल्टीनेशनल कंपनीज जिनके प्रोडक्ट्स, जिनकी सर्विसेज हम रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, अब एकदम से रशियन लोगों के लिए ये सब बंद हो गया। जो बड़े बड़े ऑयल जाइंट्स हैं जैसे कि बीपी और एक्सॉन मोबाइल, इनका रिस्पॉन्स भी सिमिलर सा ही रहा है। बीपी ने कहा है कि वो अपना 19% stake Russian state owned energy company से डंप कर देगा। यानी जो बाहर की फॉरेन कंपनीज हैं वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स को भी वापस खींच रही हैं Russia से, और जो बाकी फॉरेन कंपनी सोच रही थी कि वो Russia में इन्वेस्ट करेंगी कुछ पैसा, बिल्कुल उन्होंने आइडिया ड्रॉप कर दिया। इन सारी चीजों से एक देश की इकोनॉमी पर, देश में आए पैसे पर बहुत असर पड़ता है। इसके अलावा फुटबॉल की दो सबसे पावरफुल बॉडीज फीफा और यूएफा, इन्होंने फैसला लिया है कि रशियन टीम को सस्पेंड कर दिया जाएगा सारे इंटरनेशनल सॉकर इवेंट से। यानी फीफा फीफा के वर्ल्ड कप में अब Russia की टीम नहीं खेलेगी। फॉर्मूला वन रेसिंग Russia में ग्रैंड प्रिक्स होने वाली थी इसकी, उसे भी कैंसिल कर दिया गया है। वीजा और मास्टर कार्ड दो सबसे बड़े पेमेंट प्रोसेसिंग नेटवर्क्स दुनिया के, इनके द्वारा मिलियंस ऑफ क्रेडिट कार्ड्स इस्तेमाल किए जाते हैं। इन दोनों कंपनीज ने फैसला किया है कि रशियन बैंक्स को ब्लॉक कर देंगे। Russia में 74% पेमेंट ट्रांजैक्शन सिर्फ वीजा और मास्टर कार्ड के थ्रू होती थी, अब नहीं हो पाएंगी। इंटरनेशनल पेमेंट ट्रांसफर कंपनीज जो होती थी रेमिटली और वाइज, इन दोनों ने भी अपने ऑपरेशंस को सस्पेंड कर दिया है। Apple पे, Google पे, सैमसंग पे जिन रशियन बैंक से अगेंस्ट सैंक्शन लगाया गया है उनके लिए अब ये भी काम करना बंद कर चुके हैं। लोगों के लिए रोजमर्रा की जिंदगी में पेमेंट करना तक बहुत मुश्किल काम बन गया है, इसलिए लोग एटीएम्स के बाहर भागे थे कैश निकालने के लिए। और आप जानते ही हैं क्या होगा जब ढेर सारे लोग एक साथ कैश निकालने की कोशिश करेंगे। मैंने बैंक्स के बिजनेस मॉडल वाले वीडियो में बताया था कि बैंकों के पास इतना पैसा नहीं होता, अगर हर कोई एक समय पर आकर सारा कैश निकालना चाहेगा तो नहीं पॉसिबल हो पाएगा। तो बैंक रन इस चीज को कहा जाता है और यही चीज होने लग रही है Russia में। एटीएम्स के पास कैश खत्म हो रहा है और लोग बड़े डेस्परेट हैं। यह सब होता देखकर किसी भी देश का स्टॉक मार्केट बहुत बुरी तरीके से क्रैश करेगा। इसी रीजन से Russia ने अपने स्टॉक मार्केट को एक हफ्ते से बंद रख रखा है। जब से Russia ने इन्वेड किया था Ukraine को, तब से Russia का स्टॉक मार्केट बंद पड़ा है, इसी डर से कि जब वो खोलेंगे तो बहुत बुरा क्रैश उन्हें देखने को मिलेगा, तो अभी तक उन्होंने खोला ही नहीं है। अभी तक जो भी मैंने आपको एग्जांपल्स बताई, ये सारी मल्टीनेशनल कंपनीज थी जिन्होंने फैसला लिया अपने ऑपरेशंस को सस्पेंड करने का Russia से। कंपनीज थी।
लेकिन इसके अलावा सरकारों ने भी एक्शंस लिए हैं Russia के खिलाफ। सरकारों ने sanctions डिक्लेयर की है Russia के अगेंस्ट। Sanctions का मोटे मोटे तौर पर मतलब होता है कोई पेनल्टी या पनिशमेंट देना किसी दूसरे देश को, क्योंकि उन्होंने कोई इंटरनेशनल लॉ तोड़ा है या फिर वो बड़े एग्रेसिवली बिहेव कर रहे हैं। ये पनिशमेंट्स बड़े ही अलग अलग तरीकों से दी जा सकती हैं एक देश के अगेंस्ट, लेकिन मोस्टली ये इकोनॉमिक sanctions होती हैं, एक देश की इकोनॉमी को टारगेट करती हैं, उसे अटैक करती हैं। तो एक बहुत बड़ी सैंक्शन जो कि आज के दिन Russia पर लगाई गई है वो है SWIFT block. रशियन बैंक्स को SWIFT सिस्टम से कट ऑफ कर दिया गया है। क्या है ये SWIFT सिस्टम? SWIFT का फुल फॉर्म है society for world wide inter bank financial telecommunication. ये एक ऐसा पेमेंट्स का सिस्टम है जो इंटरनेशनली इस्तेमाल किया जाता है ग्यारह हजार से ज्यादा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा। दो सौ से ज्यादा देश दुनिया भर में इसका इस्तेमाल करते हैं। ऑलमोस्ट हर बड़े देश का सेंट्रल बैंक इस SWIFT सिस्टम का इस्तेमाल करता है, यूएसए, जापान, इंडिया, चाइना, जो नाम ले लो यहां पर। लेकिन SWIFT सिस्टम अपने आप में पैसे को मूव नहीं करता, ये बस कम्युनिकेट करता है कि पैसे को यहां से यहां मूव करना है। तो इसे बेसिकली आप एसएमएस समझ सकते हो या एफबी मैसेंजर की तरह समझ सकते हो पेमेंट ट्रांसफर का। ये इंस्ट्रक्शंस बताता है एक बैंक को कि दूसरे बैंक में मुझे इतना पैसा ट्रांसफर करना है, यहां ट्रांसफर करना है। इसीलिए हर बैंक का एक SWIFT कोड होता है, आप जानते ही होंगे शायद से, और ये SWIFT कोड ग्यारह डिजिट्स का होता है। इन ग्यारह कैरेक्टर्स में से पहले चार बताते हैं बैंक का नाम क्या है, अगले दो बताते हैं कंट्री कोड क्या है, उसके अगले दो बताते हैं कि लोकेशन कोड क्या है, और आखिरी तीन बताते हैं कि बैंक की कौन सी ब्रांच का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उसका ब्रांच कोड क्या है। फॉर एग्जाम्पल एसबीआई की दिल्ली में जो मेन ब्रांच है उसका SWIFT कोड है S B I N I N country code हो गया इंडिया का, बीबी लोकेशन कोड और वन जीरो फोर ब्रांच कोड। तो ओवरऑल देखा जाए तो SWIFT कोड एक बैंक का पोस्ट कोड समझ लो। अगर आपको अपने एसबीआई बैंक से अपने किसी अमेरिकन दोस्त को अमेरिका के बैंक में पैसे भेजने हैं तो आप उसके अकाउंट नंबर के अलावा उसके बैंक का SWIFT कोड भी लिखोगे, और यहां पर जब आप पैसे भेजोगे तो SWIFT का काम होगा कम्युनिकेट करना उस बैंक को कि यहां पर पैसे भेजे जा रहे हैं, यहां से इतने पैसे भेजे जा रहे हैं। अब अगर रशियन बैंकों को SWIFT से कट ऑफ कर दिया गया है, इसका मतलब यह है कि रशियन बैंक इंटरनेशनली अब ना तो पैसे कहीं से ले सकते हैं ना कहीं पर पैसे भेज सकते हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज यह है कि Russia पहली कंट्री नहीं है जिसके साथ ऐसा किया गया हो। इससे पहले ईरान को भी ब्लॉक किया गया है SWIFT एक्सेस से। नतीजा यह हुआ था कि ईरान ने अपनी वन थर्ड फॉरेन ट्रेड लूज कर दी थी। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि Russia इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड नहीं था, क्योंकि साल दो हज़ार चौदह में जब Russia ने क्रीमिया को इन्वेड किया था, Russia पर lighter levels of SWIFT sanctions लगाए गए थे और तभी से ही Russia ने अपना एक डोमेस्टिक मैसेजिंग सिस्टम पेमेंट्स के लिए बनाना शुरू कर दिया था। तो शॉर्ट टर्म में एक बहुत बुरा असर पड़ेगा इस चीज का, लेकिन लॉन्ग टर्म में Russia कोई ना कोई अपना तरीका निकाल लेगा, बना लेगा अपना पेमेंट प्रोसेसिंग सिस्टम। अब एक और बड़ा उदाहरण sanctions का है Russia के सेंट्रल बैंक के एसेट्स को फ्रीज कर देना। असल में बात क्या है, हर देश के सेंट्रल बैंक के पास कुछ फॉरेन एक्सचेंज reserves होते हैं FOREX reserves जिन्हें कहा जाता है। इसका बेसिकली मतलब है कि बैंकों के पास कुछ पैसा होता है फॉरेन करेंसीज में। FOREX reserves रखने के पीछे रीजन होता है कि बाहर के देशों को पेमेंट करनी होती है किसी चीज के लिए या कोई भी ग्लोबल ट्रेड होती है उसके लिए रिजर्व्स मेंटेन रखने जरूरी होते हैं। तो हर देश की तरह Russia का सेंट्रल बैंक अपने पास यूएस डॉलर के रिजर्व्स रखता है, कुछ पैसा अपने पास यूएस डॉलर की करेंसी में रखता है। अमेरिका और बाकी देशों ने इन्हीं डॉलर रिजर्व्स को फ्रीज कर दिया, कहा है कि तुम्हारे पास ये जो भी रिजर्व का पैसा है हम इसे कभी एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, तो तुम्हारे पास ये जो पैसा है ये वेस्ट है। और इसकी कीमत 630 बिलियन डॉलर्स है। अच्छा, अब इसके अलावा एक और बड़ा शॉकिंग और इंटरेस्टिंग तरीका है सैंक्शन करने का। जो putin है, putin के दोस्त हैं और जो रशियन बिलियनियर्स हैं, वो कुछ चीजें ओन करते होंगे जो Russia के बाहर है। उनकी कुछ प्रॉपर्टी होगी Russia के बाहर फॉरेन देशों में, प्राइवेट एयरप्लेन्स ओन करते होंगे, बड़ी बड़ी यॉट्स ओन करते होंगे। तो यूएस और बाकी देशों ने फैसला किया कि इनके ये जो भी एसेट्स हैं, प्रॉपर्टीज हो गई या ये बड़े बड़े प्राइवेट प्लेन्स हो गए, इन्हें जब्त कर लिया जाए, सीज कर लिया जाए इन्हें। इसका एक स्पेसिफिक उदाहरण बताऊं तो इगोर सेचिन नाम के एक रशियन ओलिगार्क हैं, उनकी 120 मिलियन डॉलर की एक सुपर यॉट थी, बहुत ही लग्जरी बोट कह लो इसे। फ्रांस की सरकार ने इसे सीज कर दिया है, इनकी यॉट को अपने पास लेकर रख लिया। खबर में यह भी आया था कि एक 600 मिलियन डॉलर्स की एक सुपर यॉट थी रशियन बिलियनियर उस्मानोव की, उसे जर्मन सरकार ने सीज कर लिया था, लेकिन ये खबर बाद में झूठी निकली थी। लेकिन इसी डर में जो रशियन बिलियनियर्स हैं वो अपनी यॉट्स को लेकर ऐसे देशों में अब जा रहे हैं जहां पर ये वेस्टर्न सरकारें पहुंच ना सके उन्हें सीज करने के लिए, जैसे कि मिडिल ईस्ट या फिर मालदीव्स में। खबर के अनुसार कम से कम पांच सुपर यॉट्स रशियन बिलियनियर्स की मालदीव्स देश में पाई गई थी। इसके अलावा जो भी प्रॉपर्टी ये लोग ओन करते हैं बाहर के देशों में, उन्हें सीज कर लिया जा रहा है। इन पर फ्लाइट बैन लगाया जा रहा है जो रशियन Oligarchs हैं, इन्हें कहीं पर भी ट्रैवल नहीं करने दिया जाएगा Russia के बाहर। ये सब करने के पीछे एक बड़ा सिंपल सा रीजन है कि putin पर प्रेशर डाला जा सके इस जंग को रोकने के लिए। जब इन Oligarchs को टारगेट किया जाएगा, रशियन बिलियनियर्स को टारगेट किया जाएगा, जिनके इशारों पर लोगों को लगता है कि putin नाचते हैं, तो हो सकता है कि ये कन्विंस कर सके putin को इस युद्ध को रोकने के लिए। एक चीज जो बहुत मुश्किल रही है कट ऑफ करनी वेस्टर्न देशों के लिए Russia से, वो रही है ऑयल एंड गैस, क्योंकि यूरोपियन देशों के लिए ऑलमोस्ट वन थर्ड उनकी जो गैस सप्लाई आती है वो Russia से आती है। वो Russia से गैस लेते हैं और अगर उसे कट ऑफ कर देंगे तो बहुत तेजी से Russia, यूरोपियन देशों में गैस के प्राइसेस बढ़ जाएंगे और गैस आएगी कहां से फिर। लेकिन इसके बावजूद भी जर्मनी ने नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन के अप्रूवल को सस्पेंड कर दिया। ये एक ऐसी पाइपलाइन है जो बन चुकी है लेकिन अभी इसे इस्तेमाल नहीं किया जा रहा था। लेकिन अपनी एग्जिस्टिंग गैस डिपेंडेंसी जो है Russia के ऊपर, उसे कैसे हटाया जाए, इसकी काफी कोशिश करी जा रही है। यहां पर अमेरिका सामने आकर कह रहा है कि हमारे पास बहुत से ऑयल एंड गैस रिजर्व्स हैं जो हम यूरोप को दे देंगे अब, ताकि यूरोप अपनी डिपेंडेंस कट कर सके Russia से। लेकिन एनीवेज, जो भी मैंने आपको पहले बताया, इस सब का नतीजा क्या हो रहा है, ये सारे इतने हार्श मेजर्स हैं कि Russia की जो करेंसी है russian ruble, वो इतनी तेजी से नीचे गिर रही है आप यकीन नहीं कर सकते। साल 2012 में एक यूएस डॉलर 30 रशियन रूबल्स के बराबर था। साल 2022 के शुरू में एक यूएस डॉलर 70 रशियन रूबल्स के आसपास था। लेकिन अब जब से ये जंग छेड़ी गई है, आज के दिन एक यूएस डॉलर 150 रशियन रूबल्स क्रॉस करने को हो रहा है। इतनी तेजी से इनकी करेंसी की वैल्यू लूज होने लग रही है, यानी लोगों ने जितना भी पैसा कमा रखा है उसकी कीमत खत्म होती जा रही है। इन्फ्लेशन बढ़ रही है, लोगों को हाइपर इन्फ्लेशन का यहां पर डर है। इसके अलावा लोग यहां पर बेसिक पेमेंट सिस्टम्स नहीं इस्तेमाल कर पा रहे हैं। लोग कैश निकालना चाह रहे हैं, बैंकों से कैश नहीं निकाल पा रहे। बहुत ही बुरा असर पड़ रहा है Russia की आम जनता पर इससे। तो लोग करे तो करे क्या यहां पर? लोगों ने क्या किया कि सुपरमार्केट्स में जाकर जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, जैसे कि स्मार्टफोन्स हो गए या लैपटॉप्स हो गए, उन्हें खरीदना चालू कर दिया है, क्योंकि वो ऐसे एसेट्स हैं जिनकी वैल्यू खत्म नहीं हो रही है। उनके पास जो बैंकों में पड़ा पैसा है उसकी तो वैल्यू लूज हो जा रही है, क्योंकि करेंसी का करेंसी की वैल्यू इतनी तेजी से नीचे गिर रही है। लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स खरीद के अपने पास घर पर रख लेंगे तो उनकी कीमत नीचे नहीं जाएगी, कम से कम वो बाहर के देशों में जाकर उतनी ही कीमत पर बेचे जा सकते हैं। तो लोगों ने ये करना चालू कर दिया। आने वाले टाइम में जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है एक आम रशियन आदमी का, वो नीचे गिरेगा। बहुत से लोग पॉवर्टी में धकेले जाएंगे इसकी वजह से। अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है। ये उन सब लोगों के लिए सुनना बहुत जरूरी है जिन्हें लगता है कि युद्ध पर जाना एक देश के लिए बड़ी अच्छी चीज होती है। यहां पर Russia ने Ukraine को इन्वेड किया, युद्ध Ukraine में होने लग रहा है, लेकिन कीमत यहां पर एक आम रशियन इंसान चुका रहा है अपने पैसे से। अब अगर आपको समझना है कि इन्फ्लेशन एक्चुअली में होती कैसे इन चीजों की वजह से, तो ये इन्फ्लेशन वाला वीडियो जरूर जाकर देखिए। इसमें मैंने डिटेल में समझाया है कि इन्फ्लेशन कैसे काम करती है, क्यों एग्जैक्टली होती है। यहां क्लिक करके आप सिंपली उसे देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।